यह बेशन वड़ा है या आप उसको जो नाम देना चाहते हो जिसको ब्रेड को बेशन में गोल में लपट की तला जाता है डिफ्राइ किया जाता है और फिर उसको बहुत प्यार से टेस्ट खाया जाता है वही रेशिपी को मैंने माइक्रो प्रो ग्रिल में बनाया है सबसे प मसाला जो मैंने डाला था और उसको माइक्रो वेव को यह पोर्शन में रखके उसको सिर्फ रोस्ट कर लिया था और उसके बाद में इसके अंदर पनीर चिली फ्लेक्स और वो मसाला डालके उसको इसके अंदर माइक्रो प्रो ग्रिल में यह तरीके से रखके उसको ग्रिल क किया गया और आप बहुत ध्यान से अगर देख रहे होंगे सो आप ड्रॉप ऑफ घी के अंदर ये माइक्रो प्रो ग्रिल में ये बना है और इसके अंदर मैंने पनीर का फिलिंग डाला हुआ है और इसको अब मैं कट कर रही हूँ और आप देख सकते होंगे कि इसके अंदर ये पनीर का हमने फिलिंग भरा है और बहुत सुन्दर से यम्मी से मेरे ये बेशन के रो बड़े या क्या कहते हैं आप उसको वह बनकी रैडी है मेरे जो चीज की सबसे बैस पार्ट है क्रिस्पीनेस तो मैं इसको एंजय कर रही हूँ और आप मैंसे जितनों ने अपने लिए माइक्रो प्रो ग्रिल खरीदा है उन्होंने एक बहुत अच्छा इंवेस्टमेंट किया है घर में हेल्दी एंड टेस्टी फूट बनाने के लिए सो इंडिप